भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच अगले महीने यानी जनवरी में होने वाली तीन मैचों की वनडे सीरीज का भारत समेत दुनिया भर के क्रिकेट फैंस बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। जी हां, आपको बता दें कि हाल ही में आईसीसी टी वर्ल्ड कप में टीम इंडिया की करारी हार के बाद टी के साथ साथ वनडे टीम में भी कई बड़े बदलाव हुए हैं। दक्षिण अफ्रीका दौरे पर वनडे टीम की कप्तानी हिटमैन रोहित शर्मा करेंगे। क्रिकेट विशेषज्ञों की माने तो कप्तान रोहित शर्मा की कप्तानी में team India ICC T twenty world cup 2022 में चैंपियन बन सकती है। दक्षिण अफ्रीका दौरे पर 19, 21 और 23 जनवरी को वनडे मैच खेले जाएँगे। रोहित शर्मा के फैंस की माने तो दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ वनडे सीरीज में hitman Rohit Sharma one day cricket career का चौथा दोहरा शतक लगाने का कारनामा कर सकते हैं। जी हां, आपको बता दें कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में रोहित शर्मा इकलौते ऐसे बल्लेबाज हैं जिनके नाम वनडे क्रिकेट में एक दो नहीं बल्कि तीन दोहरे शतक लगाने का विश्व रिकॉर्ड दर्ज है। दोस्तों, अगर आप भी मौजूदा क्रिकेट जगत में रोहित शर्मा को विश्व का सबसे बेहतरीन बल्लेबाज मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हालांकि क्रिकेट के जानकारों की माने तो टीम इंडिया के पास दो ऐसे बल्लेबाज हैं जो अंतर्राष्ट्रीय वनडे क्रिकेट में रोहित शर्मा के तीन दोहरे शतक का रिकॉर्ड ध्वस्त कर सकते हैं। इस लिस्ट में पहले नंबर पर आते हैं युवा विकेट कीपर बल्लेबाज ईशान किशन। मैदान पर उतरते ही ताबड़तोड़ तूफानी बल्लेबाजी करने वाले ईशान किशन को टीम इंडिया का दूसरा महेंद्र सिंह धोनी और रोहित शर्मा भी कहा जा रहा है। माना जा रहा है कि ईशान किशन वनडे क्रिकेट में चार दोहरा शतक लगाकर रोहित शर्मा के विश्व रिकॉर्ड को तोड़ सकते हैं। बात करें दूसरे बल्लेबाज की तो वह कोई और नहीं बल्कि दिग्गज विकेट कीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत हैं। जी हां, आपको बता दें कि पंत के आक्रामक बल्लेबाजी के वजह से उन्हें टीम इंडिया का अगला वीरेंद्र सहवाग कहा जा रहा है। ऋषभ पंत भी वनडे क्रिकेट में कुल चार दोहरा शतक लगाकर रोहित शर्मा के दोहरा शतकों का रिकॉर्ड ध्वस्त कर दें तो इसमें हैरानी वाली बात नहीं होगी।